अगर आपके पास OnePlus CE3 Lite है या फिर वन प्लस का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप data limt सेट कैसे कर सकते हैं अपने फ़ोन में। तो data limt की सेटिंग करने के लिए जाएंगे आप सेटिंग पे, स्क्रॉल करेंगे, मोबाइल नेटवर्क पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद इस टाइप से ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे ना आपको डेटा यूसेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। अब डेटा यूसेज बताने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि आपका इंटरनेट ऑन होना चाहिए, मोबाइल का नेट, तो देख लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको डेटा यूसेज पे क्लिक करना है। यहाँ पे सिम वन के लिए data limt और डेटा यूसेज देखने को मिल जाएगा और ऐसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सिम टू का ऑप्शन आ जाएगा, तो सिम टू का यहाँ से सेट कर सकते हैं। मैं सिम वन का बता देती हूँ, सिम टू का आप वही सेम प्रोसेस अप्लाई कर लेना। इसके बाद आपको यहाँ पे डेटा यूसेज लिमिट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सबसे ऊपर यूसेज साइकिल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। मतलब यहाँ पे ना आप वो डेट सेलेक्ट कर दो जिस दिन आप रिचार्ज करवाते हो, या फिर एक तारीख की सेट रहने देना, क्योंकि उस दिन हम मतलब हर महीने की एक तारीख को ये ऑटोमेटिकली आपका सेट होता रहेगा, ठीक है। वो डेट आपको जो सेलेक्ट करेंगे उसी से ओके पे क्लिक कर देंगे। डेली डेटा यूसेज लिमिट पे आप ऑन कर देंगे। अब यहाँ पे आपको कितना जीबी डेली का खर्च करना है, जैसे कि आपका एक जीबी हो गया, तो यहाँ पे जीबी या एमबी का फॉर्म चेंज कर सकते हैं। सिर्फ आपको अलर्ट चाहिए, अलर्ट के साथ मोबाइल डेटा टर्न ऑफ चाहिए, तो मैं सिर्फ अलर्ट कर दूँगी ताकि कोई इंटरप्शन ना आए, मेरे को बंद करना होगा तो कर लूँगी। इसके बाद चेक मार्क पे क्लिक कर देंगे। अब डेली का data limt यहाँ पे सेट हो गया है, ठीक है। किसी को महीने का अगर तीस जी बी मिला है या कभी कभी, तो यहाँ पे आप सेट कर लेंगे डेली वाला। तो ये एक जी बी मैंने फॉर एग्जांपल आपको सेट करके बताया है, वो आपके रिचार्ज के ऊपर डिपेंड करता है कि कितना आपको रिचार्ज मिला है। आप एक बार कैलकुलेटर पे जाके कैलकुलेट करके तब डाल लेंगे। इसके बाद यहाँ पे मंथली वाला आ जाता है। अब मंथली वाला उन लोगों के लिए होता है कि जैसे किसी का पोस्टपेड कनेक्शन है, उसको टोटल ही आ, महीने में दस जी बी मिला है, ठीक है। या फिर किसी का साल का रिचार्ज होता है, उसको टोटल साल का अगर दस जी बी मिला है तो वो ये ऑन करके अपना आ, कितना महीने का या कितना उसको खर्च करना है वो जी बी या एम बी के फॉर्म में सेट कर देगा। और इसके बाद यहाँ पे अलर्ट या फिर अलर्ट के साथ मोबाइल डेटा टर्न ऑफ ये सेट कर लेंगे। इसके बाद वार्निंग भी आप सेट कर सकते हैं कि कितनी जीबी पे आपको वार्निंग चाहिए, तो जी बी एम बी लिख लेंगे और यहाँ पे इस पर क्लिक कर देंगे। तो इस टाइप से ये मंथली वाला हो जाएगा। तो आपको जो जो भी करना है आप यहाँ पे सेट कर लेंगे, इसके बाद बैक कर लेंगे। तो ये सेट हो चुका है। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।